Hello my YouTube family, कैसे हैं आप लोग। तो आज हम बहुत ही अच्छा गर्मियों के लिए ड्रिंक लेके आए हैं। तो देखिए यहाँ पे मैंने छुहारा ले लिया है, 10 से 15 बादाम ले लिए हैं और तरबूज के बीज ले लिए हैं और इसको हम 4 से 5 घंटे के लिए भिगो करके रख देंगे। तो मैंने यहाँ पे रात भर के लिए भिगो के रख दिया है। आप लोग भी इसी तरह से भिगो के रख देंगे तो ये आसानी से जो है, ये देखिए छुहारा जो है एकदम फूल गया है, तो आसानी से इसका बीज निकल जाएगा। तो इसी तरह से हमको बीज को निकाल के ले लेना है और हमको बादाम को भी इसी तरह से उसका छिलका उतार के ले लेना है। देखिए मैं जैसे अभी छिलका उसका उतारूंगी तो इसी तरह से हमको सारे छुहारे को और बादाम का जो छिलका है उसको उतार के ले लेना है। फ्रेंड एक बार ये ज़रूर आप लोग गर्मियों में बनाइएगा, ये बहुत ही हेल्दी है और पीने के बाद इसमें हमको शरीर में बहुत ही ज़्यादा जो है एनर्जी मिलता है। अगर एक बार बनाएंगे तो आपके घर में बच्चे बड़े सब लोग बार बार मांग करके ये पियेंगे और बार बार रिक्वेस्ट करेंगे बनाने के लिए। तो देखिए मैंने यहाँ पे छुहारा ले लिया है, बादाम ले लिया है, उसका छिलका निकाल करके, और ये बीज भी मैंने ले लिया है। तो इन सबको हमको क्या करना है कि मिक्सर जार में डाल देना है और 2 इलायची ले लेंगे हम, तो इसको भी हम डाल देंगे उसी में। और ये दूध ले लेंगे, दूध नॉर्मली है, ठंडा दूध है, गर्म दूध नहीं है, रूम टेम्परेचर पे जो ग्लास होता है ना चाय वाला, तो उससे आधा ग्लास दूध डाल करके इसको हमको बैटर की तरह एकदम पीस लेना है। तो देखिए इस तरह से हमारा बैटर एकदम तैयार हो गया है। इसी तरह से आप लोग भी एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। तो ये हमारा बैटर जो है हो गया है, पीस के तैयार कर लिए हैं। फिर यहाँ पे हम एक कढ़ाई ले लेंगे और उसमें 1 चम्मच तेल डाल देंगे, सॉरी घी डाल देंगे। और इसको आप लोग घी में ही बनाइएगा तो बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है ये हमारे शरीर के लिए। फिर यहाँ पे हम सत्तू ले लेंगे 2 चम्मच के करीब। तो ये सत्तू हमारा घर पे का बनाया हुआ है, तो सत्तू ले लेंगे। और फ्रेंड एक बात का और ध्यान रखिएगा कि इसको एकदम धीमी आंच पे ही इसको हमको भूनना है, 2-3 मिनट तो कम से कम इसको भूनना है धीमी आंच पे। फिर उसके बाद हमको इसमें 1 चुटकी के करीब हल्दी ले लेना है, बस 1 चुटकी ही हल्दी लेना है। हल्दी तो आप सबको पता है कि कितना फ़ायदा करता है हमारे शरीर के लिए, और हल्दी डालने से हमारे शरीर के लिए भी फ़ायदा करेगा और ये जो ड्रिंक बन रहा है वो भी देखने में बहुत ही अच्छा लगता है। तो देखिए यहाँ पे हम हल्दी को भी डाल करके भून लिए हैं ताकि उसका जो है कच्चापन दूर हो जाए। फिर तो इसी तरह से आपको भी भूनना है, तेज आंच बिल्कुल भी नहीं करिएगा, नहीं तो ये जल जाएगा तो टेस्ट जो है अच्छा नहीं आएगा। तो देखिए यहाँ पे मैंने 1 गिलास दूध डाला है और दूध को हम अच्छे से मिला लेंगे। गैस का फ्लेम जो है धीमा ही रखिएगा। तो इसी तरह हमको मिलाते हुए इसमें हमको दूध को और डालना है। कम से कम यहाँ पे हम 4 गिलास दूध डालें। अगर आपको ज़्यादा बनाना है तो ज़्यादा चीज़ों की इसमें ज़रूरत होगी। सत्तू जो हम 2 चम्मच लिए तो उसकी जगह पे आप 4 चम्मच ले लीजिएगा। और तो देखिए फ्रेंड यहाँ पे हम 4 गिलास जो है दूध डाले हैं।
तो इसी तरह से आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। और आपसे दिल से रिक्वेस्ट है कि अगर हमारी रेसिपी आपको पसंद आती है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और कमेंट करिएगा कि कहाँ कहाँ से आप लोग देख रहे हैं। तो देखिए दूध में जब उबाल आ जाएगा, पहला उबाल जब आएगा तो इसमें हम मिश्री डाल दिए। अगर आपके पास मिश्री नहीं हो तो इसकी जगह पे आप चीनी का भी यूज कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ 4 चम्मच के करीब मिश्री डाला है, आप अपनी मिठास के अनुसार डाल दीजिएगा। और डालने के बाद इसको हमको अच्छे से मिक्स करना है। तो मिश्री हमारा देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है। आप चीनी डालेंगे तो चीनी डाल के उसको मिक्स करने में थोड़ा सा समय लगेगा। तो इस तरह से देखिए इसको हमको कम से कम 2-3 मिनट पका लेना है। फिर उसके बाद जो हमारा बैटर है उसको हमको इसमें डाल देना है। तो देखिए जैसे हम बैटर डाल रहे हैं इसी तरह से आपको भी सारा बैटर एक ही बार डाल देना है और गैस का फ्लेम धीरे ही रखिएगा। और इसको हमको चलाते हुए कम से कम 3 से 4 मिनट तक हमको इसको पका लेना है। देखिए इसी तरह से हमको पकाना है और इसको चलाते ही रहिएगा, नहीं तो ये जो है तली में लग जाएगा और ये जल जाएगा तो इसका टेस्ट जो है अच्छा नहीं आएगा। तो फ्रेंड एक बार ये गर्मी में आप लोग ज़रूर बना के ट्राई करिएगा। अगर आप लोग एक बार बना करके फैमिली को, अगर बच्चों को पिलाएंगे तो वो लोग बार बार आपसे रिक्वेस्ट करेंगे ये बनाने के लिए। और एक बात मैं बताती हूँ फ्रेंड कि आज जब मैं ये बना रही थी तो मेरे हस्बैंड आए तो और कह रहे हैं कि क्या बन रहा है, बहुत ही अच्छा सुगंध आ रहा है। तो देखिए फ्रेंड मैंने यहाँ पे चिया सीड्स ले लिया 1 चम्मच और इसको मैंने पानी में डाल के इसको भिगो दिया था रात भर के लिए बादाम के साथ ही। और अब इसमें हम डाल देंगे। तो गैस का फ्लेम बंद करके ही इसको डालना है और इसको डाल करके मिक्स कर देना है। और मिक्स करने के बाद इसको ठंडा करके इसको हमको सर्व करना है। तो आपको आगे की बात मैंने नहीं बताई ना, तो मेरे हस्बैंड जब आए तो उन्होंने पूछा कि क्या सुगंध अच्छा आ रहा है, तो उनको मैंने जब ये दिया पीने के लिए तो वो पिए तो कह रहे हैं कि ये तो बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही हेल्दी भी है। और उनको पीने के बाद बहुत ही अच्छा लगा और वो जो है हमसे कहते हैं कि यही चीज़ बनाने के लिए बार बार, जितनी गर्मी जब तक है तब तक इसको बनाओ। तो फ्रेंड बच्चों और बड़ों के लिए हमेशा इसको बनाते हैं। तो आप लोग भी ये हमारी रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। तो देखिए ये हमारा जो है ड्रिंक जो है ठंडा हो गया है। तो इसको आप कटोरी में लेकर के पीजिए या ग्लास में लेकर के पीजिए। तो इसी तरह से आप लोग भी एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। तो हमारे घर में बच्चे बड़े सबको बहुत ही पसंद आता है। तो देखिए हमारा जो है ड्रिंक जो है तैयार हो गया है। तो वो देख रहे हैं मेरा जो 4 ग्लास में पूरा 3 ग्लास जो है ड्रिंक बना हुआ था, तो आधा ग्लास जो ख़त्म हो गया है। तो इसी तरह से आप लोग भी एक बार ज़रूर बनाइएगा।